Okay, next question. Uh, which of the following property of a proton can change while it moves freely in a magnetic field? तो proton अगर magnetic field में मूव करता है तो इसमें की कौन सी प्रॉपर्टी चेंज हो सकती है? ओके, तो देख लेते हैं भाई क्या आप पूछ रहे हैं। So it's not a very difficult question, like हमको बस सोचना है थोड़ा सा इसके ऊपर। तो while we are doing so, यहाँ पर देखो जो मेन मुद्दा है वो है कि ये कैसी क्वांटिटीज़ हैं, राइट। अब proton मतलब क्या होता है? It's a charge, है ना। मतलब हमारे पास दो टाइप के चार्जेस है, पॉजिटिव रहता है, निगेटिव रहता है। Proton is one of the positive charges, right. अब अगर ये चार्ज है और किसी magnetic field में वो मूव कर रहा है, फ्रीली मूव कर रहा है, तो basically what is going to happen, it is going to be affected by that magnetic field. वो magnetic field क्या करेगी, उसको अफेक्ट करेगी, सही है ना। If that is true तो वो बोल रहे हैं कि which quantity will be affected in this situation, इस सिचुएशन में कौन सी क्वांटिटी अफेक्ट हो सकती है। तो चलो देखते हैं। ऊपर से क्या बोल रहे हैं कि ये एमसीक्यू क्वेश्चन भले ही है लेकिन इसमें more than one can be a correct answer, मतलब इसमें से मल्टीपल ऑप्शंस भी करेक्ट हो सकते हैं। तो देखो हमने इतना तो बोल दिया कि अगर proton मतलब कोई चार्ज magnetic field में मूव कर रहा हो तो वो क्या एक्सपीरियंस करेगा, तो वो proton क्या एक्सपीरियंस करेगा, proton will experience force of that magnetic field, सही है। Proton is going to experience force of that magnetic field क्योंकि वो एक चार्ज है, राइट। तो proton फोर्स एक्सपीरियंस करने वाला है। अब फोर्स हम कैसे निकालते हैं, लाइक हमारा रेगुलर फॉर्मूला क्या है, mass into acceleration, right. हमारा फॉर्मूला क्या है, force is equal to mass into acceleration. अब तुमको ये तो पता है कि mass ऑफ दी, ये proton का mass तो चेंज नहीं होने वाला है, राइट। तो ये तो अफेक्ट नहीं होगा, mass of the proton is not going to be affected क्योंकि mass मटेरियल क्वांटिटी होता है। फोर्स एक्सपीरियंस भले ही कर रहा है proton, लेकिन उसका mass क्यों चेंज होगा, तो mass is not going to change because it is material quantity. लेकिन एक्सेलरेशन तो चेंज होगा। ये देखो अगर mass चेंज नहीं हो रहा लेकिन फिर भी फोर्स चेंज हो रहा है तो इसका मतलब है it is being affected by acceleration, क्योंकि mass तो क्वेश्चन में ही नहीं है, मतलब हम उसके ऊपर डिबेट ही नहीं कर सकते कि mass चेंज नहीं होने वाला है, लेकिन फोर्स तो चेंज हो रहा है ना। तो force if it is getting affected, if mass is not affecting it, acceleration must be affecting it, right. अब तो एक्सेलरेशन तो ऑप्शन में लेना पड़ेगा, अब एक्सेलरेशन ऑप्शन में नहीं है, राइट। अब एक्सेलरेशन कैसे निकालते हैं हम लोग, चेंज इन Velocity मतलब v minus u by t, right. Velocity से निकालते हैं ना एक्सेलरेशन, तो एक्सेलरेशन अगर चेंज हो रहा है तो it might be due to क्योंकि Velocity चेंज हो रही है, तो सी ऑप्शन तो बराबर है, Velocity चेंज हो रही है। Speed चेंज हो रही है क्या? नहीं, Velocity चेंज हो रही है। एक्सेलरेशन चेंज हो रहा है मतलब Velocity चेंज हो रही है, तो सी ऑप्शन करेक्ट है। लेकिन अगर Velocity चेंज हो रही है, momentum भी अफेक्ट होगा। I hope आपको लोअर ग्रेड से याद होगा फॉर्मूला momentum का, नाइन्थ स्टैंडर्ड से। ओके, सो बेसिकली momentum का फॉर्मूला क्या रहता है, mass into velocity, right.
Momentum का फॉर्मूला क्या रहता है? Mass into velocity. तो Velocity अगर चेंज हो गई तो momentum भी चेंज होगा, तो आंसर क्या होगा? डी। तो इसमें मतलब दो ऑप्शंस करेक्ट है, that is C and D, two options are correct.